नमस्कार, News24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आशुकेश तिवारी, मेरे साथ हैं Prabhakar Mishra और आप News24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं Vakalat 24। आज Vakalat 24 में बात होगी baba ramdev की। बाबा जी पे Supreme Court ऐसा भड़का है जैसा मैंने तो पहले हाल फिलहाल के दिनों में नहीं देखा है कि Supreme Court इतना ज़्यादा भड़का हो कि आप दो दो बार जा रहे हैं, हाथ जोड़ के खड़े हैं, माफ़ी मांग रहे हैं, माफ़ीनामा रिजेक्ट हो रहा है बार बार और बोल रहे हैं और Supreme Court बोल रहा है कि हल्के में ले रहे थे। अभी बताते हैं तुमको, रुको। सर, baba ramdev चर्चाओं में है, तस्वीरें आप देख रहे होंगे कोर्ट के अंदर कि कैसे खड़े हैं, कोई बयान तो ऑफिशियली आ नहीं रहा है लेकिन माफ़ी माफ़ी मांगे जा रहे हैं, लेकिन कोर्ट से रिजेक्ट हो रहा है। सर, सबसे पहले जानना चाहूँगा ये मामला क्या है और क्यों कोर्ट इतना ज़्यादा नाराज़ है?
मामला ये है कि आपने भी देखा हो, दर्शकों ने भी देखा होगा कि baba ramdev योग गुरु हैं, लेकिन जब उन्होंने, उनकी कंपनी ने दवाइयाँ बनानी शुरू की तो पहले तो हुआ कि योगा से आ, शुगर, ब्लड प्रेशर, मोटापा ऐसा कम करेंगे,
हम्म। हम्म, हम्म।
उसके बाद से फिर दवाइयाँ लेके आए बाबा, और उन दवाइयों के आधार पर इन्होंने इस तरह का क्लेम करना शुरू किया। क्लेम में दिक्कत नहीं थी, हालांकि कानूनन क्लेम में भी दिक्कत है, लेकिन इन्होंने क्या किया कि अपनी दवाइयों के प्रमोशन के चक्कर में इन्होंने एलोपैथ को गरियाना शुरू कर दिया कि इनसे कुछ नहीं होगा, ऐसा कुछ करके।
हम्म। जी।
तो जो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन है उसको ये बात लगी कि भाई ये तो गलत है, तो वो मामला गया अदालत में।
तो गलत है, भ्रामक, हमारी क्रेडिबिलिटी डाउन कर
अदालत ने चीज़ों को देखा, कंटेंट वो देखा, कंटेंट देखा, उसके बाद से कहा कि ऐसा है कि आप इस तरह की टिप्पणी नहीं करेंगे।
नहीं कर सकते।
Supreme Court ने एक आदेश पारित किया कि आप इस तरह का कोई बयान नहीं देंगे।
ठीक है।
दूसरा ये कि जो drug and magic remedy act है, पुराना एक्ट है, हाँ, आज़ादी के तत्काल बाद 1954 का, तो उसमें इस तरह के दावे का जो कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिसके उन्मूलन का दावा नहीं किया जा सकता, मैजिकल इफेक्ट के तौर पर कि इसको छू मंतर हो जाएगा, इसे ऐसे, ठीक है, तो उसी तरह से तो कहा गया कि आप इस तरह का दावा नहीं करेंगे।
हम्म। 1954
लेकिन Supreme Court के फैसले के बावजूद baba ramdev ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, अखबारों में भी, और उस तरह के, तो कोर्ट को अदालतों का जो एक उनका वो होता है सेल्फ रिस्पेक्ट होता है, बहुत अलग होता है, और उसी के लिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट बना के अदालतों की अवज्ञा नहीं होनी चाहिए, अवहेलना नहीं होनी चाहिए।
एडवर्टाइजमेंट्स भी दिए हम्म। अवमान जी।
और अगर देश में अदालतों की अवज्ञा हो जाए तो फिर बचता कुछ नहीं है।
जी।
हाँ, अशोक, इस चीज को ऐसे समझिए कि हम कहते हैं कि संविधान के प्रोटेक्शन की जिम्मेवारी जो है वो Supreme Court को है।
हम्म।
Supreme Court को गार्जियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इसीलिए बोला जाता है, और इसीलिए Supreme Court को ये शक्तियां दी गई कि आपको अपने आदेश का पालन करवाने के लिए आपके पास शक्ति है, अगर आपका आदेश का पालन कोई नहीं करता है तो आप उसे पनिश कर सकते हैं। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट बाकायदे उसके लिए बनाया गया कि अधिकतम छह महीने की सजा हो सकती है, तो ऐसा बनाया गया। ये सब जानने बूझने के बावजूद baba ramdev ने Supreme Court के उस आदेश का पालन नहीं किया।
जी। पालन नहीं किया।
तो जब पालन नहीं किया तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस जारी हुआ। Supreme Court ने नोटिस जारी किया। नोटिस का जवाब बाबा ने नहीं दिया।
तो बाबा खुद को कुछ ज़्यादा ही
हाँ, पहले नोटिस, पहले माफ कीजिए, पहले नोटिस जारी हुआ कि आपके ऊपर ये आरोप है, आप करिए, सफाई दीजिए।
हम्म। बस सफाई दीजिए,
उसके बाद वो नहीं आया, फिर उसके बाद से कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुआ।
कोर्ट लगा,
उसमें तब कोर्ट ने कहा कि आप पेश होइए, पेश होइए।
फिर
फिर baba ramdev पेश हुए। पिछले पेशी में baba ramdev और बालकृष्ण दोनों को पेश होना पड़ा, वो पेश हुए। बाकायदे उन्होंने अनकंडीशनल माफी तभी मांगी।
माफी मांगी, हाल
कोर्ट ने नहीं सुना। कोर्ट ने नहीं सुना इसलिए कि उसकी वजह थी कि उसमें कुछ लैंग्वेज जो था, हालांकि उसमें बाबा का दोष हम नहीं कहेंगे कि लैंग्वेज जो लिखा हुआ था कि एलिज्ड कंटेम्प्ट, मतलब जैसा आरोप है, तो अदालत इस पर भड़क गई कि हम कह रहे हैं कि ये आपने अवमानना किया है और आप कह रहे हैं कि आरोप है, तो उस, उसके हाँ तो उसको लैंग्वेज को ठीक करिए ऐसा करके दोबारा फिर इनका जो आया है, फिर हलफनामा दायर हुआ, माफी मांग का।
गलत आरोप है, हाँ सही करने के लिए बोला था। हम्म, माफीनामा।
अब उसमें एक और चीज आई कि इन्होंने ये कहा कि मुझे पर्सनल अपीयरेंस से छूट दे दी जाए इसलिए कि मुझे कहीं जाना है।
हम्म। अच्छा,
कोर्ट ने कहा, कोर्ट को फिर लगा कि एक तो आपने अवमानना की है, हम आपसे पूछ रहे हैं कि आपके खिलाफ अवमानना की कार्रवाई नहीं करें, और ऊपर से आप ये कह रहे हैं कि मुझे कहीं बाहर जाना है, छुट्टी दे, उस, उस दिन मुझे पेश होना था, मतलब आप गंभीरता से नहीं ले रहे।
छुट्टी दे दीजिए। हाँ, नहीं ले रहे हैं कोर्ट को, Supreme Court को गंभीरता से नहीं ले रहे।
तो ये जो बात है, ये आप समझिए कि आ, ये हम जो लोग कोर्ट रिपोर्ट करते हैं उनको तो कि जब किसी के ऊपर ऐसा हो गया कि किसी ने अवमानना कर दी है और वो अगर सामान्य आदमी है, बिजनेसमैन है, सामान्य आदमी हो या बिजनेसमैन हो, मैं प्रशांत भूषण किसी Supreme Court के वकील की बात नहीं करता हूं, Supreme Court के वकीलों के मामले में है कि कुछ मामलों में वो अड़ जाते हैं, प्रशांत भूषण के मामले में हुआ, शांति भूषण के मामले में हुआ, तो ऐसा हो जाता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म
लेकिन इनके मामले में ऐसा लगा कोर्ट, अब कोर्ट में जस्टिस हेमा कोहली की बेंच है, जस्टिस हेमा कोहली तो ऐसे बिफरी कि मतलब पहले दिन भी बिफरी थी, अब भी, कि मतलब ये तो बाबा मान ही नहीं रहे हैं कि मतलब हम, हम हमको हमको मान नहीं रहे।
हम्म। उन्होंने अवमानना की। हाँ।
एक, एक दो तरह की चीजें, एक होता है कानून का नहीं मानना, कानून की अवहेलना, और एक होता है
हम्म। आप जज को ही नहीं कि नहीं, नहीं मान रहे हैं,
Supreme Court को नहीं, नहीं मानना। अच्छा, Supreme Court को भी नहीं मानना और Supreme Court के नहीं मानने के अलावा उस जज का एक पर्सनल एक वो भी होता है कि हमारे आदेश का आपने, हम हमने कहा कि आप आइए तो आप आए हैं, लेकिन आप, आप कहते हैं मैं आप की माफी मांग रहे हैं, माफी मांग रहे हैं तो आपने आधे अधूरे मन से माफी मांग रहे हैं।
बोले।
तो ये जो चीजें, तो Supreme Court को ऐसा कई बार लगा, जो लगा है चीजें कि एक तो हमने जो कहा था आपने नहीं किया, हमारे आदेश का वो किया, जब हम आपके ऊपर अवमानना की कार्रवाई कर रहे हैं तो वहां पर भी आपको लग ही नहीं रहा कि मैं कुछ कर पाऊंगा, मतलब आप इतना टेकन फॉर ग्रांटेड जो कहते हैं जो आपने ले लिया है।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए हालांकि Supreme Court में इनकी तरफ से कई के वकील लगातार माफ़ी की मुद्रा में आज भी कोर्ट की तरफ से कोर्ट में ये कहा गया कि आ, पहले तो उन्होंने कहा था कि हम <clears throat> अनकंडीशनल अपोलॉजी के लिए तैयार हैं, कोर्ट ने नहीं माना।
हम्म।
आज भी कोर्ट ने मना कर दिया कि हम स्वीकार नहीं कर रहे हैं, इसलिए कि आप तो माफ़ी मांग रहे हैं लेकिन उनका क्या जिनको आपने भ्रमित किया।
हाँ, मतलब उन्होंने बोला कि हाँ।
अब मामला थोड़ा सा फिर आते हैं कि मामला क्या था। इन्होंने जो दावा किया कि उनकी कंपनी की दवाइयों से ब्लड प्रेशर, शुगर, मोटापा खत्म हो जाएगा, ठीक है, कोर्ट ने माना कि यह भ्रामक है, ऐसा मेडिकल साइंस में नहीं हो सकता।
हम्म। गलत है जी।
दूसरा ये कि कोविड के दौरान जब पूरा देश, पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ था, दुनिया दवा ढूंढ रही थी, दुनिया, और वो जो साइंटिफिक रिसर्च हो रहे थे, ट्रायल हो रहा था, ऐसा हो रहा था, वहां पर baba ramdev दवा लेके आते हैं, कोरोनिल दवा आई थी, और baba ramdev दवा लेकर आते हैं, वो क्लेम करते हैं कि इस दवा से कोविड ठीक हो जाएगा।
दवा कोरोनिल, हाँ जी। कोविड ठीक हो जाए, और जिसके क्लिनिकल ट्रायल भी संदेह में, हाँ बहुत,
नहीं हुआ था, हाँ संदेश। अब ये जो बात थी कि अब वो भी तब हो रहा है जब पूरे सरकार, पूरा सरकारी तंत्र लगा हुआ है और सरकार देख रही है। आपको याद होगा मैंने, आ, हाँ, तो ये जो चीजें
और इवन सरकार के मिनिस्टर्स बैठे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस टाइम के हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन,
और ये अब, नितिन गडकरी साहब की भी मौजूदगी थी।
हाँ वो
तो कुल मिलाकर ये कि सरकार, Supreme Court ने बाबा को तो फटकार लगाई है, बाबा से नाराजगी तो थी, सरकार को लेकर भी Supreme Court ने बड़ा वो किया।
uttarakhand सरकार के भी वो फटकार लगे सब।
हाँ, uttarakhand सरकार, केंद्र सरकार, सबको कि आप क्या कर रहे हैं।
हम्म।
आज तो ऐसा हो गया कि uttarakhand सरकार के या हरिद्वार के जो ड्रग अधिकारी, जो अधिकारी हैं, कंसर्न अधिकारी, अभी एक अधिकारी वहां पर कोर्ट मौजूद थे, हाथ जोड़ करके उनको तो कहा कि कहीं नहीं, हाँ लाइसेंसिंग ऑफिसर की हम क्यों नहीं आपको आ, हाँ बर्खास्त कर दें, ऐसा बोल रहे थे, क्यों नहीं बर्खास्त कर दें, तो सबको नोटिस जारी करके उनसे मांगा गया है।
जो मतलब मौजूद थे जो लाइसेंस वगैरह देते हैं दवाइयों का, उनसे भी लेटर मांगा है कि आप बताइए। हाँ।
इसमें तो वो जो कोरोनिल का था उसमें था कि भाई आपने इस तरह का दावा कैसे कर लिया सरकार से कि आप उसमें मौन क्यों थे।
हम्म।
अब कोरोनिल का मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को याद कराना है, हम पत्रकार हैं, हमें भी पता था,
हम्म।
लेकिन हमें पता था कि ट्रायल नहीं हुआ है, नहीं हुआ तो हम उस पर भरोसा नहीं कर सकते।
हम्म।
लेकिन एक सामान्य आदमी, हिंदुस्तान में सामान्य आदमी जब हम दवा लेते हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि आयुर्वेद से हमारा कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन आयुर्वेद से नुकसान तब हो जाता है जब आप डॉक्टर की दवाइयों को छोड़कर केवल आयुर्वेद पर फोकस कर जाते हैं, वो भी जो इसका कोई सर्टेनिटी नहीं हो, जैसे इस दवा के साथ था।
जी। फोकस करें, हम्म।
बहुत लोगों ने कोरोनिल ही लिया, बाकी दवाइयों को छोड़ दिया।
छोड़िए, वैक्सीन, इवन वैक्सीन पे भी शक किया।
तो हाँ हाँ, तो यहां पर कोर्ट ने एक चीज पूछा कि आप तो माफी मांग रहे हैं, आपने माफी मांग रहे हैं, उनका क्या जो आपके चलते चले गए या जिनका आप पर आपकी दवा के चलते असर हो गया, उनके लिए कौन माफी मांगेगा, उनका क्या होगा, उनके बारे में कौन सोचेगा।
हम्म। सही बात।
तो कोर्ट का जो कंसर्न है वो जेन्युइनली मुझे लगता है कि सबके पास होना चाहिए। हालांकि कहने के लिए लोग कहते हैं कि अलग अलग तरह के आ, फेयरनेस क्रीम होता है, लोग दावा करते हैं, लेकिन ऐसा कहाँ होता है। जब आप इक्वेट करते हैं ना, आप आप फेयरनेस क्रीम से आप किसी दवा के, अच्छा वो भी दवा कैसी दवा, आप जिस मतलब आ, मतलब लाइफ से मेडिसिन है,
ऑब्वियसली जिससे लाइफ सेविंग मेडिसिन है वो। आप दावा कर रहे हैं कि लोग हर रोज मर रहे हैं, वो खाइएगा तो नहीं मरेंगे।
नहीं मरेंगे, तो ये तो कोविड कोरोना के लिए हो गया। आप समझिए कि शुगर और ब्लड प्रेशर ऐसी दो बीमारियां हैं जो बीमा, खुद में बीमारी नहीं है, वो तमाम बीमारियों की जड़ें हैं।
जड़े हैं,
वहां पर भी आप कहते हैं कि हम
हमारी दवाई से असर हो रहा है, खत्म हो जा रहे हैं।
ठीक हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो ये जो आ, पिछले बार में कोर्ट ने कह दिया था कि आप इन दवाइयों के प्रचार नहीं करेंगे, तो उस पर कोर्ट ने रोक लगा दिया।
हम्म,
तो कोर्ट को इस पर मुझे लगता है कि इसको अलग अलग सोचने वाले अलग अलग सोचते हैं, मुझे लगता है कि आज नहीं, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था।
हो जाना चाहिए था।
और ये कोर्ट की चिंता है जो आम आदमी की, के लिए चिंता है, आपके लिए चिंता है, हमारे लिए चिंता है कि कोई कुछ भी दवा कर, दावा करे तो उसे सोचना होगा कि कोई तो है।
हम्म हम्म
इसलिए कि सरकार इस मामले में, सरकार ने पिछली सुनवाई में कोर्ट ने कह दिया था कि ऐसा लग रहा है कि राज्य सरकार, केंद्र सरकार आ, आ, बाबा की कंपनी के साथ मिलीभगत से काम कर रहे थे।
हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी तो देखी थी ना सर, और उनका बयान,
तो, तो ये अब ये कह रहे हैं कि हम तो माफी, आज, आज कोर्ट में कहा गया कि हम अगर आप कहें तो हम सार्वजनिक तौर पर सार्वजनिक रूप से माफी मांगने को तैयार हैं।
और जो लोग गए उनका क्या?
यही तो सवाल है। अब इसमें भी, ये भी एक विडंबना देखिए और दुर्भाग्य देखिए कि इसमें भी Supreme Court के सवाल पर लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। Supreme Court का अपना सवाल नहीं है ये, Supreme Court का जो सवाल है ये आम जनता का सवाल है, दवा का मसला है। आप तो कहते हैं कि अंग्रेजी दवाइयां गलत मिलती हैं, तो कहते हैं कि इनके लोगों को फांसी पर टांगना चाहिए, लेकिन वो तो कम से कम दवा, गलत दवाइयों का बनाते हैं, उनको फांसी पर टांगो, लेकिन एक यहां पर खुलेआम में
हम्म, आप झूठ बोल रहे हैं, लोगों की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
झूठ बोल रहे हैं जिंदगी के साथ बात। तो ये आ, मुझे लगता है कि अब बात आएगी कि क्या होगा। पिछले माफीनामे को Supreme Court ने रिजेक्ट कर दिया था, आज भी कोर्ट ने बोल दिया था कि हम वो नहीं करेंगे। 16 तारीख को फिर Supreme Court इस मामले में सुनवाई करेगा। तो कोर्ट ने कहा कि हम अगला आदेश पारित करेंगे। अगले आदेश में देखना होगा कि क्या इस माफीनामे को, हालांकि कोर्ट ने आज कहा कि हम नहीं स्वीकार कर रहे हैं, तो ऑर्डर में अगला ऑर्डर होता है क्या उस समय कोर्ट मान लेता है या नरमी दिखाता है, या आ, कोर्ट उनको और कहे कि, हालांकि आज उन्होंने नहीं कहा था कि आप नया हलफनामा दायर करिए, माफीनामा करिए।
हम्म, हाँ, थोड़ा मान लेता है या फिर नरमी
तो ये अगली तारीख 16 तारीख में सुनवाई होनी है, तब देखना होगा। लेकिन केवल राम, आज फिर कोर्ट ने कहा केवल Ramdev की, केवल ये Ramdev की कंपनी की आ, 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 मसला नहीं है, तमाम कंपनियां इस तरह का दावा कर लेती हैं। कोर्ट ने यह भी कहा, हालांकि ऑर्डर, मुझे लगता है कोर्ट को उस समय ऑर्डर करना था, लेकिन कई बार अदालतें भी इस तरह का ऐसा कर देती हैं कि लोग सवाल, खड़ा करने के लिए बाध्य होते हैं कि जब आप ये कह रहे हैं कि केवल मतलब तमाम, आजकल तमाम कंपनियां इस तरह का दावा करने लगी हैं, तो जब आप कह रहे हैं कि तमाम कंपनियां दावा कर रही हैं, करने लगी हैं, तो आप सरकार को निर्देश दीजिए कि इस तरह की जितनी कंपनियां दावा कर रही हैं उन पर रोक लगाइए, उनके खिलाफ कार्रवाई कीजिए।
एडवर्टीजमेंट्स करते हैं। हाँ, उनको, उन पे रोक लगाया जाए।
आपने एक आदमी को तो पकड़ा हुआ है, baba ramdev ने गलत किया है, उनको टांग रहे हो आप, करो।
हम्म। हम्म।
बाकी कंपनियों का क्या? बाकी कंपनियां जो इस तरह का दावा अगर कर रही हैं तो उनके खिलाफ।
उनका क्या होगा?
और मैं तो ये कह रहा हूं कि दवा के दावा के मामले में तो आप करो, करो ही करो, लेकिन लेकिन मुझे लगता है कि खुलेआम में कोई भी दावा इस तरह का करने वाला आदमी,
करो ही करो, क्योंकि क्योंकि जिंदगी का सवाल है किसी। हम्म हम्म।
चाहे वो वो फेयरनेस क्रीम का ही दावा क्यों करने वाला कोई आदमी हो, तो ऐसा दावा क्यों करने वाला तो उसके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होनी चाहिए?
होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए।
होनी चाहिए ना।
हम्म।
आज एक मान लीजिए कि आपने घर खरीदा या कोई आपने गाड़ी खरीदी और उसमें कोई डिफेक्ट निकल गया, कोई फ्लैट में कोई कमी आ गई, तो आप कंज्यूमर फोरम में जाते हैं, आप उससे हर्जाना आपको मिलता है तमाम।
जी।
लेकिन एक कंपनी जो दावा करती है कि आप आपके बाल ऐसे हो जाएंगे या आप ऐसे गोरे हो जाएंगे या आपके ऐसे मसल्स आ जाएंगे, आपकी हाइट बढ़ जाएगी, या पता नहीं मोटा से पतला हो जाएंगे, तमाम तरह के दावा होता है।
दावे करते हैं, हाँ।
रात भर रात भर टीवी पर यही बिकता है।
हम्म।
हाँ? मैं पहले मो, मोटी थी, अब पतली हो गई, तो पहले मैं छोटी थी तो बड़ी हो गई, ऐसे सब दिखते रहते हैं।
हाँ हाँ।
होता कुछ नहीं, मोस्ट ऑफ द केसेस में कुछ नहीं होता है।
कुछ नहीं होता है।
तो न, न जो दवा खाता है उसका कुछ होता है, अनुजी गलत दवा बेचता है उसका कुछ होता है, वो कमा के मालामाल हो रहा है। तो मुझे लगता है कि यहां पर सरकार, अदालत का काम नहीं है, ये सरकारों का काम है, सरकारों का काम है।
जी।
उस समय भी जिस समय सारे तरफ सब तरफ लॉकडाउन था, लोग मारे मारे फिर रहे थे, उस समय एक कंपनी आती है और वो दावा करती है और उसके दावे पर सरकार मौन हो जाती है,
फिर मौन क्या साथ हो जाती है सर, साथ हो जाती है।
साथ हो जाती है। तो ये अपने आप में सवाल है। और हालांकि इन्होंने कहा कि वो जो उस समय के अधिकारी थे, ड्रग अधिकारी थे हरिद्वार के, उनसे उन्होंने हलफनामा मांगा है। मैं कह रहा हूं उनसे मत मांगो, उनसे हलफनामा क्या मांगना, वो तो छोटे वाले हैं, उनको क्या पता, उनको तो पता है कि किनका हाथ, मतलब इनसे अगर हमने पूछ लिया तो क्या होगा।
हेल्थ मिनिस्ट्री, जो हेल्थ मिनिस्टर थे उस टाइम के, वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे थे, तो सीधे Supreme Court को बोलना चाहिए ना कि आप हेल्थ मिनिस्टर हो, आप वहां पे बैठे हो, आप।
यहीं पे आगे दिक्कत होता है। तो इसलिए मैं कहता हूं, इसलिए मैं कहता हूं कि जब चंडीगढ़ मेयर के मामले में आप जब अनिल मसीह को बुलाया, मैंने कहा कि छोटा सा प्यादा, उसकी क्या औकात है, उसके पीछे कौन है?
हम्म। उसके पीछे कौन है उसको पता।
आप, मैंने कहा कि वो जो अधिकारी बैठा था आज, उस अधिकारी से पूछ रहे थे बताओ किसने रोका था,
हम्म। कहीं से तो ऑर्डर आया होगा।
कैसे दौड़ आया हुआ?
मैंने इतनी
या आपने उस मंत्री को, उस समय के जिस जिन जिन मंत्रियों ने उस दवा के प्रमोशन में उस baba ramdev के साथ खड़े थे, उनको क्यों नहीं बुलाना था?
सबको बोला।
आप तो बुला सकते हो, आपके पास पूरा एम्पल पावर है। संविधान ने इतना शक्ति दे रखा है कि मैंने कहा कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ही तो पावर है ही, आपके पास अनुच्छेद 142 के तहत इतना पावर है, आप किसी को बुला सकते हैं। और मैं कहता हूं कि इस मसले पर नहीं बुलाएंगे तो किस मसले पर बुलाएंगे, जहां लोगों के जीवन का सवाल है।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि आ, सब चीज बातें आके अदालत पर ही खत्म हो जाती हैं कि अदालत ही करेगा, अदालत ही देखेगा। अदालत क्या क्या करेगी? अदालत आम आदमी पार्टी का मुकदमा देखेगी, अदालत कांग्रेस का अकाउंट फ्रीज कराएगी, और अदालत लोगों को ऑक्सीजन मुहैया कराएगी, अदालत लोगों को फ्री का एजुकेशन मुहैया कराएगी, अदालत किसी की गलत ढंग से गिरफ्तारी हुई उसकी वो कराएगी, अदालत कहीं मेयर का चुनाव कराएगी, अदालत किसी पार्टी को बचाएगी, अदालत किसी सरकार को बचाएगी, अदालत क्या क्या करेगी।
अकाउंट उसकी सुनवाई कराएगी।
ऊपर से अदालत अब आम आदमी की दवा के लिए भी सरकारों को कोसेगी। अदालत अदालत मतलब मुझे लगता है कि अदालत पर एक्स्ट्रा बर्डन है, और ऊपर से अदालत के ऊपर जितनी तोहमतें
बिल्कुल है, डाल सकते हैं।
अदालतें। तो मुझे लगता है कि सरकार इस मामले में कम से कम baba ramdev के इंसिडेंट ने यह दिखा दिया है कि सरकारें सरकारों को आम आदमी से कोई मतलब,
नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
आम आदमी से कोई मतलब ही नहीं है। अब अदालत में कोई रोता पीटता घसीटता जाएगा तो कौन सुनता है? कोई सुनने वाला है क्या? नहीं सुनना है, इसलिए अदालत के पास बहुत काम है। तो इस घटना ने दिखा दिया है कि अब यह भी होगा कि अदालत ने अगर कुछ कर दिया, कोई ऐसी सजा सुना दी, कुछ ऐसा वो कर दिया, तो फिर लोग छाती पीटना शुरू कर देंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब क्या कहेंगे कि एलोपैथिक, अभी मैं, मेरे ऐसे टिप्पणी आती है कि दरअसल अंग्रेजी दवाइयों का इतना बड़ा उनका वो है, लॉबी है, इतना दबा दबदबा है, कंपनियां इतनी बड़ी हैं, उनका इतना पैसा है, उसके चलते इसको दबाने की कोशिश, इस तमाम तरह की इस तरह की बातें बातें आ रही हैं।
दबदबा है, हाँ। बातें आएंगी, सोशल मीडिया में फैलने लगेंगी।
सरकार ने कहा, सरकार की तरफ से हलफनामा था, कोर्ट में डाला गया था, उसमें भी ये बातें कही गई कि मतलब हम आ, सरकार तो सब तरह की दवाइयों को, सारे तरह के इलाज को प्रमोट कर रही है, उसमें से आयुष मंत्रालय का देखना काम है, अल्टरनेटिव मेडिसिन है, आयुर्वेद भी हो, होम्योपैथी, सब करना, सब करो, सब प्रमोट करो, लेकिन जो सही है उसे करो।
लेकिन जो सही है उसे करो ना, जो गलत है उसे क्यों कर रहे हो?
अब बताओ, ये इस कंपनी ने
हम्म। मतलब
इस ड्रग, ये, ये जो एक्ट है 1954 का, ये कंपनी ने कहा कि हमारे खिलाफ कार्रवाई नहीं, ये, ये एक्ट ही खराब है।
हम्म। मतलब आपने गलत किया तो
हाँ, वो कह रहे हैं एक्ट ही खराब है। Supreme Court ने कहा कि अच्छा आप कानून ही गलत बता रहे हो, जिस कानून के खिलाफ आपका उल्लंघन किया है, जिसके खिलाफ आपकी कार्रवाई होनी चाहिए, आप कह रहे हो कि ये कानून ही गलत है।
मतलब किसी का खून कर दो फिर बोलो कि कानून खराब, आईपीसी खराब है।
हाँ, कह रहे हो कानून, हाँ वो आईपीसी खराब है, हाँ आईपीसी खराब था, सीआरपीसी खराब था। तो ये अब लेकिन एक बात वही है कि जो उनके मानने वाले हैं
हम्म।
उनकी भावनाएं आहत हो जाएंगे।
बिल्कुल आहत होगी।
हम ये बात कह रहे हैं, इससे भी लोगों की भावनाएं आहत हो जाएंगी।
जबकि वो ये नहीं देखेंगे कि इससे कित, अब सोचिए सर, हमारे पास जो डेटा नहीं है ना, जिन्होंने कोरोनिल ले ले, जब वो कोरोनिल लेना उन्होंने शुरू किया, दूसरे मेडिसिन मेडिसिन छोड़ दिए होंगे, उनको तो यही लग रहा होगा ना कि हमारे तो हेल्थ मिनिस्टर बैठे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, केंद्र सरकार के मंत्री बैठे हैं, तो भाई सच ही बोल रहे होंगे।
अब एक एक ऑन रिकॉर्ड बात बताऊं, मैंने कहा कि मैं पत्रकार हूं, मुझे नहीं पता था, मतलब मेरा बहुत भरोसा नहीं था। मेरे जो बहुत शुभचिंतक थे, घनिष्ठ शुभचिंतक थे, उन्होंने कहीं से उस समय ये पंद्रह सौ की दवा आ रही थी, मतलब ब्लैक में मिल रहा था, उन्होंने कहीं से लेकर के आए, दो सौ किलोमीटर दूर रह रहे थे, और वहां पर उनके पास चार ऐसे लेख मंगाए थे कहीं से और मेरे घर पहुंचाने आए थे उस समय जब लॉकडाउन चल रहा था और लिमिटेड गाड़ियां चल रही थी।
हम्म। हम्म।
तो वो हमारे मतलब हमारा शुभचिंतक थे कि लो baba ramdev का कोरोनिल आई है, इसे इस्तेमाल करो और तुम्हें
छुटकारा मिल जाएगा इससे।
छुटकारा मिल जाएगा। तो आपने तो लोगों से मतलब लोगों के विश्वास के, जिंदगी के साथ विश्वास के साथ खिलवाड़ हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
नहीं है।
और माफी मांग लो, माफी मांग लो, लेकिन क्या बाबा रे, baba ramdev माफी मांगने तो बात खत्म हो जाएगी? नहीं, मुझे लगता है कि it's not about Baba Ramdev and Patanjali. ऐसे जितने लोग इस तरह का दावा करने वाले हैं, और वो दावा केवल आ, आ, कोरोनिल का मसला नहीं है, दावा केवल ब्लड प्रेशर और शुगर के दवाइयों का नहीं है। मुझे लगता है कि इस तरह के जितने तरह के इस तरह के भ्रामक विज्ञापन करने वाले लोग हैं, पहले तो पहले तो ये जितने बड़े स्टार्स जो करते हैं भ्रामक, हड्डियां बढ़ जाती हैं आजकल, ऐसा होता है, हाँ, हाइट भी बढ़ जाती है।
सर
तो, तो मुझे लगता है कि सबको कंसर्न, जो भी कंसर्न है सबको नोटिस करेगा, सबसे पूछो कि हाँ भैया आप जो ये दावा कर रहे हैं
सही है गलत है?
आप गारंटी लेंगे? देखो कोई नहीं आएगा। मुझे लगता है कि एक आदेश पारित होना चाहिए, जेनरिक आदेश पारित हो जाना चाहिए कि कल से जब आप अगर नायक हैं, स्टार हैं, समाज आपको बहुत मानता है, आप जब किसी का प्रचार करने जा रहे हो इस तरह का, तो आप ये गारंटी लीजिए कि अगर इसमें कोई कमी है और ये अगर ठीक नहीं है तो हम आपसे पूछेंगे।
जी। सर एक सवाल, अभी आपने जो जिक्र किया कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सभी लोग मौजूद थे, उस टाइम के हेल्थ मिनिस्टर मौजूद थे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और अगर कोर्ट को, जैसे मैं आपको बता देता हूं कि जो हरिद्वार का लाइसेंसिंग डिपार्टमेंट बेसिकली जो मेडिसिन के लाइसेंस बांटता है उसको फटकार लगे, और 2017 से लेकर 2024 तक के जितने अधिकारी हैं उन सबसे एक एप्लीकेशन मांगा गया है, हम्म, 2018 से लेकर अभी तक के।
हम्म, 2018 से।
तो सर ने कहा कि आप उनसे क्यों लाइसेंस मांग, आप उनसे क्यों एप्लीकेशन मांग रहे हैं, आपको तो सीधे केंद्र सरकार के पास पहुंचना चाहिए था ना, आयुष मंत्रालय हमारे पास, उनके पास तो सर डेटा होगा ना 24, क्योंकि आपने कितने ट्रायल्स किए हैं, कितने लोगों पे जांच की है, कितना आप यूनिट बेच रहे हैं, क्या प्राइजेज उनकी, उसके बावजूद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ, बैठते बैठे हैं, दावा कर रहे हैं, बेच रहे हैं, एक तरह से तो वो फिर आ, ऐसे बोलेंगे कि वो ब्रांड प्रमोटर बन गए उसके लिए।
हाँ, हम्म, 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 हम्म,
केंद्र सरकार ने एज अ ब्रांड प्रमोटर ही काम किया है ना इस दवाई के लिए।
हाँ यार, लेकिन उस समय आशुकेश, उस समय तो बहुत कुछ हुआ था, एक बार रिकॉल करा देते हैं। एक कोई पापड़ भी आया था जिसको पापड़ खा करके, हाँ, तो पता नहीं क्या क्या हो रहा था।
हाँ, कोरोना भगाने वाली बात।
देश मजाक,
हम्म।
सरकार और कुछ कंपनियां मिलकर के लोगों के जीवन के साथ खिलवाड़ कर रही थी, मजाक बना हुआ था। आज Supreme Court ने संज्ञान लिया हुआ है। मुझे लगता है कि baba ramdev के बहाने इस पर चर्चा होनी चाहिए, इस पर बात होनी चाहिए, सरकार को टाइट करना चाहिए, हम बोलते हैं ना उसको टाइट, उसका चूड़ी टाइट करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और ये छोटे मोटे अधिकारियों को, किसी ड्रग कंट्रोलर को, डिस्ट्रिक्ट ड्रग ऑफिसर को या लाइसेंस अथॉरिटी को केवल ऐसा करके उनको डांट करके या उनको सस्पेंड करके बात नहीं बनेगी। बात बनेगी उसने अगर नहीं किया, वो कह रहा है कि हमने अभी तक कार्रवाई तो नहीं करी लेकिन अब करेंगे, अब तक नहीं किया तो क्यों नहीं किया, उससे पूछना चाहिए।
हम्म।
मुझे लगता है कि असली पूछताछ तो इनसे होनी चाहिए, जो ईडी पूछताछ आजकल कर रही है ना, असली पूछताछ इनसे होनी चाहिए और इनसे पूछताछ होनी चाहिए।
हम्म, हम्म।
ये बताओ तुमने अगर कार्रवाई नहीं करी तो खुद से तो नहीं किया होगा ना ऐसा, किसके कहने पर कार्रवाई नहीं करी, किधर से निर्देश आया था तुम्हें, किसने रोका था, या अगर तुम कार्रवाई करते तो तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई हो जाती, किसका भय था कि तुमने काम नहीं किया।
हम्म हम्म।
मुझे लगता है कि इस तरह से होना चाहिए, तभी सिस्टम सुधरेगा। नहीं तो नोटिस जारी करते रहो, हलफनामा दायर करते रहो, माफीनामा मांगते रहो, जजेस का ईगो संतुष्ट हो जाएगा, वो माफ कर देंगे, अरे नहीं माफ करेंगे तो एक महीने दो महीने का जेल हो जाएगा, इससे ज़्यादा।
नहीं हो,
लेकिन समस्या का समाधान ये नहीं है।
हल नहीं निकले
और मैंने पहले भी कहा, केवल अदालतों के चाबुक से सरकारों सरकारों को जिम्मेवारी लेनी होगी, जो सरकारें नहीं कर रही हैं।
को ठीक। हम्म
सरकारों को कोई मतलब नहीं है, सरकारों को कोई मतलब नहीं है। सरकार को इससे मतलब है टैक्स दो, वोट दो, जय करो, रैली में आओ, बाकी भाड़ में जाओ, बस।
हम्म। मतलब बेसिकली आपने समझा कि ये केस क्या है, कैसे इतनी ज़्यादा हिम्मत आ गई कि जब लोग मर रहे हो तब अपना आप अपना एक प्रोडक्ट लेके आते हैं, लोगों की मौत पर उस प्रोडक्ट को एम्बेस्ड करते हैं, लोगों से बेचते हैं, लोगों के पास पहुंचाते हैं और ये दावा करते हैं कि इससे लोग मरेंगे नहीं बचेंगे। लेकिन हुआ क्या, आप सबके सामने है। देखते हैं अगली सुनवाई में क्या होता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.